हेलो आप सभी का स्वागत है concept decoder technical के यूटूब चैनल में जैसा कि पता है हमारी जो classes चल रही है number systems की जिसमें complete number system discuss करने वाले है जिसमें basic सारी question discuss कर रहे है तो इस series में आपका ये 6th class है I think और 6th class के पहले हमने बिल्कुल basic numbers क्या होते हैं किसके start के numbers होते है factors से related prime factorization ठीक है और factors अब तो आज हम नया concept discuss करने वाले है और आज का जो concept है वो है कि factors का sum ठीक है क्या factors का sum कैसे निकाला जाता है उस पर base question कैसे बनेंगे उसको कैसे हम easily question को solve करना है हमारी approach क्या होना ची question को solve करने की तो सारी सीज़े हम discuss करने वाले है ठीक है तो अभी तक जितने लोगों ने channel क subscribe नहीं किया है तो channel को subscribe कर लिजे और साथ में घंटी के bell icon को press कर लिजे जिससे कि upcoming जो भी classes है आपको आपके studies related जो आपकी classes है और जो भी upcoming notification होते है उसका सारा जो detail है आपको YouTube channel के मादयम से आपको मिल जाएगा ठीक है तो कर देना है और अभी क्या करना है आपको सबसे पहले वीडियो की जो class है class के link को copy करके आपके whatsapp status और जितने भी आपके study groups होंगे उसमें share कर देना है ताकि इससे क्या होता है ना teacher को motivation मिलता है और वो ज़्यादा स्यादा content पढ़ाने की कोशिश करता है और ने-ने concept ने-ने topic लेने के आपके कोशिश करता है तो ज़्यादा classes वो क्या है आपके YouTube channel पर upload है वहाँ पर आप देख सकते हैं ठीक है चलिए तो आज की class हम स्टार्ट करते हैं आज जो हम concept discuss करने वाले हैं Sum of Factor क्या discuss करने वाले है Sum of Factor Sum of Factor की अगर हम बात करें तो Sum of Factor एक अच्छा concept है और इस पर base question आपके बनते ही बनते हैं और यह जो Sum of factors की बात करें यह उनी से बनेगा जिन्होंनों स्टार्टिंग से class देखी है क्योंकि सबसे पहले आपको बिलकुल स्टार्टिंग से देखना है जो भी आज पहली बार class देख रहा है तो सबसे पहले मुझे आप सभी से request है कि आप पहले पुरानी class देखे उसके बाद ही करना ही कि पहले आपको पुरानी classes देख रही है उसके बाद ही आपको आज की classes continue करनी है है तो आज हम स्टार्ट करते है सम ऑफ एक्टर तो Summa Factor की बात करेंगे तो Summa Factor सबसे पहले आपको क्या करना है तो पहले आपको इसका निकालना Prime Factorization करनी है क्या करनी है, प्राइम Factorization करनी है ठीक है, जैसे तो आज Concept Lecture 5 है तो सबसे पहले हम देखते है Prime Factorization मैंने Last Class में भी बताया था ठीक प्राइम फेक्टराइशन कैसे करना इसको डिवाइड करना होता है यह होता है नाइन इंटु टू और यह हो गया फाइव इंटु टू ऐसे आप ब्रेक होगा ठीक है तो दो कितने हो गया है तो दो हो गया है टू पे कितने की पाउर हो गई टू पे टू की पाउर इंट 5 कितना है तो 5 पर 1 की पाउर है ना अब इसे हम इरेश कर लेते हैं तो यह मैं आपको समझाने के लिए बताता हूं बट आपको एक्जाम में ऐसा नहीं करना है आपको डारेक्ट जो भी वैलू पता है कि इसके इतने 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 फैक्टर हो सकते है या फिर इसमें 2 कितने हैंगे 5 कितने आएंगे साथ है तो कितने आ रहा है वह आपको डारेक्ट दिखना है और अपको लिखना है ठीक तो यह तो अगर प्राइम फेक्टराइजन की बात करें तो यह ऐसा होगा अज हम किया निकालना है sum of factors यान्यू factor का sum ठीक तो sum of factor निकालेंगे कैसे हम इसको स् 0 की power से और जाना कहांता है कि जहां तक उसकी highest power है वहां तक ठिक, एक bracket में ले लेना है और sum बोला तो sum कर देना है, उसके बाद, next में क्या start होगा, तो next में start हो जाएगा, 3 पे 0 की power, plus 3 पे 1 की power, plus 3 पे 2 की power, कहां तक जाना है, highest power 2 की power, थ्री कितने क्या रहा है त्र." merc our liा जाते इस प्र कितने किपौर है फाइफ उन चेफ सिर्फ पार की पाऊर है तो फाइफ पे जीरो की फाऊर था यह होगा किसे यह सम्वाउ फ्राव अब इसको क्या करना हो दो किपाउर पितना हो जाएगा चार-चार और यह 2 कितना हो जाएगा चार और दो च्छे और यह 2 पे 0 के बावर यह कितना होता है साथ तो इस पूरे को सम करने पर कितना आ जाएगा ठीक है तो इस पूरे को सम करने पर कितना जाएगा तो इस पूरे को सम करने पर आ जाएगा 17 ठीक है यह 9 हो जाएगा 9 और 3 12 12 प्लस 1 कितन इंटू 5 पे 0 यह 5 हो जाएगा और यह 1 हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 6 इस पूरे को multiply करेंगे तो क्या है का 180 के sum of ट्राजाएगे ठीक है तो कर लिए multiply जो हो जाएगा 42 और 42 इंटू 13 27 जाएगा 5 वावनों चाच 56 दो दो बचा था था नौ स्वरी 52 जाएगा इसका sum of factor ठीक है अब कैसे क्या किया हमने ऐसा क्यू किया है यह आपके मन में सवाल चल रहे होंगे ऐसा ही क्यू किया तो मैं इसको थोड़ा एक बार explain कर देता हूँ अब पास 2 की चोईस क्या थी कि 2 पे 0 की पावर 2 पे 1 की पावर 2 पे 2 की पावर highest ठीक है तीन की चोईस क्या थी 3 पे 0 की पावर 3 पे 1 की पावर और 3 पे 2 की पावर 0 की पावर मतलब हम 2 को एक विवार ना ले या फिर 3 पे 0 की पावर मतलब 3 को एक विवार नहीं लेने वाली condition क्या होती है वो जीरो की power होती है वशे पाँस की power 5 पर 0 की power पांस पर कितने पार हो जाएगी ठेक है अब देखरों ध्यान से क्या करना इसमें एक हम choice ले सकते हैं क्या कि 2 पर 0 की पावर लिया तीन पर लिया और 5 लिया तो देखो यह आया कि निया कि तीन पांस या पंद्रा हो जाएगा और यह तो पे जिरो के पावर मतलब दो को एक बीवार ने लिया तो क्या हो जाएगा ठीक है या फिर हमको ऐसा भी ले सकते हैं तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि यह इतनी डिटेल में नहीं जाना है आपको इतना ध्यान धखना है कि जब भी सम आफयक्तर की बात है ऋगी तो इस में तो को मुल्टिप्लाइब तो सम अफ्रेक्टर का इतने भी सेक्टर है उनका सम जो होगा 180 के कितना हो जाएगा 546 होगा कितना होगा 546 ठीक है तो होप सभी को समझ में आ गया होगा और अगर आपको एक और एक्जामपल लेकि चले तो इसका स्क्रिंशॉट ले चलना ना स्क्रिंशॉट लेलो जल्दी से इसका आगे देखते हैं तो इसका जो आया था प्राइम फेक्टराइशन वो कितने आए थी तो पे 2 के पाउर इंटू 3 पे 2 के पाउर इंटू 5 पे 1 के पाउर जैसे अगर हम 360 की बात करें 360 की बात करें तो कितना हो जाएगा तो यह हो जाएगा 2 पे 3 की पाउर इंटू 3 पे 2 की पाउर इंटू क्योंकि इसमें यह double है 180 का तो इसमें 2 ही extra मिलेगा बागे तो same होंगे और 5 पे कितने होगी 1 की power अगर इसके हम prime vector का sum बले sum of factor बोले तो क्या हो जाएगा यह start होगा कहां था 0 से 2 पे 0 की power plus 2 पे 1 की power plus 2 पे 2 की power plus आई यह इस कहां था जाएगा 2 पे 3 की power और सकाइब बार जाहएगा conception 9 12 और 1 13 होाइगा इंटू 5 और 6 तो इसको multiply करने पर कितना तो पूरा multiply करने पर जाएगा इसमें तो इसमें पूरा multiply करने पर आ जाएगा 1170 कितना जाएगा 1170 आ जाएगा अब क्या करेंगे तो अब हम आगे आगे के जो आगे इस पर प्रैक्टिस कर लेते हैं उसके बाद हम सेशन को स्टार्ट करेंगे ठीक है अब मतलब इस पर बेस कोशन करेंगे तो सबसे पहले और भी इतने में कि आगे कोशन बन सकते हैं तो हमने एक example लिया है जैसे बोला है the sum of all factor of 3600 which are जिसमें आपको total number of factor निकालना है even factor निकालना है odd factor कैसे निकालना है multiple of 6 कैसे निकालना है ending with 5 ending with 0 वाले कैसे निकालना है time factor का sum कैसे होगा composite factor का sum कैसे होगा ending with 5 वाला perfect square वाला और perfect q वाला है यह सारी चीज़े हम discuss करने वाले हैं सबसे पहले हम इसकी हम factorization कर लेते हैं 100 100 क्या हो जाएगा तो 100 में हो जाएगा 2 पे 2 का square into 5 पे 2 का square इसक थर्टी शिक्स थर्टी सिझ्ट हम जाएगा 9 इंटू 4 दूपे कितने उजाएगा अपका 9 4 уже 2 3 पे किपावर हो गया थिक है तो पूरा हम बात करें बात करें तो कितने हो गए हमारे पास थो होगया है 2 पे 4 की power इंटू 3 कितने हो गया है तो 3 पे 2 की power इंटु फाइफ कितने हो गय है तो 5 पे 2 की power छीक है अब क्या करना है तो बताना है कि total number of factor कितने होंगे निकाल लेते हैं लुटाल नंबर अफ्यक्टर किसी होंगे एड़ करना पड़ेगा इसको हिंधा तो पे जिरो की पॉब्लस नुपर की पोबट की पर यहां तक जाएंगे हैस्ट उसके वा सिरिका प्लस थी पे बन की पार फ्लस थ्री पे न की पर назвOULD की पार UC 5 का देख लेते हैं 5 पर 1 की पाउर प्लस 5 पर 2 की पाउर प्लस 5 पर 3 की पाउर हो गया कर लीजिए विसको सब्सक्राइब कितना हो जाएगा तूपे यह हो जाएगा सूला सूला और यह कितना हो जाएगा आठ तो अबिस और चार अठाइस अठाइस और यह जाएगा 31 ठीक इंटू इसका देख लेते में नौ और तीन बारा और एक तेरह हो गया क्या हो घृत्रों जोन हूं गया एक सबच्चैस एक Ultra और बच्चैस एक सबच्चास और जीरू की पॉर लेंगा लगा फैस By जीरो के पाऊर वन के पाऊर 25 पर 31 तेस्ट विगे नुस एक्साट पिंट एला तुटीने जाएगा प्टर प्रेवने जाएगा तुसत्रा तो इतना आ जाएगा यह हो इसके टोटल नंबर फेक्टर हो जाएंगे ठीक है तो सभी को समझ में आगया होगा सारी चीजे की टोटल नंबर फेक्टर कैसे आएंगे हमें इसको एरेज करूंगा तो आप इसका स्क्रिंशॉट ले जल्दी से तो फिर बागी चीजे में लए धिर देता हूँ ठीको आसानी रहे। दोपे जीरो की पार प्लस दो पे वन की प्लस थीत झाएंगे का प्लस दो पे ओलक प्लस ऐप युदरी तो पर पिपे फूक के पार दुसरी फैकट में 5 पर जरू के पार मुंने अब देखते हैं फैक्टर तो एवन वैक्टर आपको कैसे निकालना है जाहिए रहले तो यह आपको की सब्सक्राइइ यह जोड़ियो चोई है कि दो पर जिरू की पर यह तको नहीं लेगे कहां से स्टार्ट करना आपको तो आपको स्टार्ट करना है कहां से आपको स्टार्ट करना है कि दो कम से कम एक बार ले नहीं पड़ेगा जब जाके एवन फैक्टर होगा आपका क्या होगा इवन फैक्टर होगा तब जाके ठीक जैसे दो पे जिलो की पाउर दो पे व वल्यूम में अगर दो नहीं होगा तो यह वाली चॉइस होगी हमारी यहां से आपको स्टार्ट करना मेंड़ेगा कम से कम एक बार दो रेना पड़ेगा मैक्सिमम तो आप कितने बार भी ले सकते हैं कितनी बार जितने उसका फेक्टर होगा हाइस पाउर होगा इतनी बार ठीक है तो मैं इसको डारी टेरा ना पर तो इसको लिख लेते हैं तूपे 1 की पाउर प्लस तूपे अच्छा मैंने कुछ घट्बड़ किया क्या यहां 2 पे 0 की पाँ, 2 पे 1 की पाँ और 2 पे 2 की पाँ, 2 पे 2 की पाँ, 2 पे 3 की पाँ, और 2 पे किटनी की पाँ होगा है, 4 की, ऐसा ही, 3 पे 0 की पाँ, तो ये तो सेम रहेगा, इसमें कोई अंतर नहीं आएगा, इसमें तो कोई चिंज़ नहीं आएगा, ये सेम रहेगा, और 5 पे 0 प्लस फाइफ पर प्लस फाइफ पर टू की पाउर यह जागा 25-35-31 इंटू नौ और तीन बार और एक तेरा इंटू चार की पाउर हो जाएगा आपका सोला सोला और आठ चौबिस चौबिस और यह चार चौबिस और चार अठाइस अठाइस और दो कितना हो जाएगा तीस हो गया अब कर लिजिए मिल्टिप्लाइस को यह जाएगा 93 इंटू कितना हो जाएगा 13 13 से मिल्टिप्लाइ कर दीजिए तो इसका आजाएगा कितना इवन फैक्टर कितने हो जाएगा तो इवन फैक्टर हो जाएगा अब कितने 120 90 है ना कितने हो जाएगा 120 90 हो जाएगा ठीक है इसका इसक्रिंशॉट लेज़े वे चलना है वह 120 90 हो जाएगा कितना हो जाएगा 120 90 ठीक तो इसको यहाँ पे लिख लेता हूं मैं 120 एपान 90 कि उसका हो जाएगा 30 इन्टू 13 इन्टू कितना हो जाएगा 31 तो इसका पूरा कितना हो जाएगा 120 90 हो जाएगा ठीक है तो आई होप सभी को समझ में आ गया होगा 한 Meta है और वाले मेंeton Kaline में straps और वाले में दूका कोई काम ही नहीं है और वाले में दो कोई काम नहीं है और में कौन से लेने पूड और नंबर और नंबर करेंसे पर यह जाएगा और टेरा टेरेंग ईन्टू पांच का प्रहित तश्यागा उर्ड्री एच्ज威र्ण और कितने हो जाएंगे आपके कितने छो रोले में वर्ड में और को लेना जिसमें डो रहएंगे ठीक है थीक है मुल्टिबूल आप 6 का मतलब क्या है कि कम से कुम एक दो होना चाहिए और कितो होना चीजी एक 3 हो न चीए तो धी हो जाएगी हैना अगर हम 3 तो यहां से स्टार्ट होगा यहां से इस में कोई changes नहीं होगा तो यह हो जाएगा 16, 28, 24 और 4 28 और यह 2 कितना हो जाएगा 30 तो यह हो जाएगा 30 यहां से कितनी बच्ची है 9 और 3, 12 हो गया और यहां से चोईश कितनी बच्ची है 5, 25 और 31 तो कितना हो जाएगा 9 93 और 0 12 और 12 से मल्टिप्लाइ नहीं कर देंगे तो इतने हो जाएगे जो multiple of six बोला है कितना हो जाएगा तो 11106 multiple of six का जो sum of factor हो जाएगा कितने हो जाएगे multiple of six का जो factor हो जाएगे 116 ठीक है तो यह हो जाएगा तक राइट अंसर यह हो सभी को clear हो रहो गए ठीक चले आगे चलते हैं भाई साथ में screenshot ले देवे चलना है न concept जादा है discuss पूरी सारी value discuss करना है और एक बार यह concept clear हो गया तो आपको question आप सारी question कर लोगे खुछ से concept main होता है चले आगे देख लेते हैं अगे क्या बोला एंडिग में 0 मतलब क्या होता है कि कम से कम एक पांच होना चीए कम से एक दो होना चाहिए तो 5 की यह वाली choice cancel हो जाएगी एक पांच तो होना ही चीए तो यह वाली choice भी कि cancel हो जाएगी ठीक है पहले इसको multiply कर लेते हैं यह कितना होगा 25 आठ चौबिस और चार अठाइस और दो कितना हो जाएगा तीस तीस तो यह हो जाएगा नौसो और 11700 यह हो जाएगा इसका राइट अंसर तो एंडिंग विज जीरो के कितने समफ एक्टर का कितना हो जाएगा 11700 तो आई होब सभी को सारी चीज़े क्लियर हो रही होगी बिल्गुल आराम से और अच्छे से हम डिस्कस कर रहे है ताकि आपको कोई भी कॉंसेप्ट ना रहे बचन ना बचे सारी चीज़े आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा ठीक है चलिए अब प्राइम का देखते हैं प्राइम फेक्टर का सम क्या बहल रहा है प्राइम फेक्टर का सम ठीक है तो प्राइम फेक्टर का आपको पता है प्राइम फेक्टर में भी हमने सारी चीज़े डिसकस करी थी कि प्राइम फेक्टर में क्या करना होता है तो prime factor में करना होता है बस prime number लेना होता है क्या लेना होता है prime number ठीक है तो prime number कौन कौन से है prime number है एक तो 2 जिसमें वो factorize होता है prime number कौन कौन से है जिसमें वो value factorize होती है ठीक है देखो मैं बता देता हूं ध्यान से prime number कौन से एक तो 2 है देख तो 3 है और एक 5 है तो इसका sum हो जाएगा 2 प्लस 3 प्लस 5 कितना हो जाएगा इसका sum 10 तो prime prime factors का जो sum होगा वो कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा 10 उसमें से prime number लेना अपको उसकी power और से कोई मतलब नहीं है ठीक है अब composite वाला composite वाला हमें last वाले में भी discuss किया था कि total में से अगर हम prime और क्या prime प्लस 1 को माइनस कर दे तो क्या भाएगे आपके composite आजाएगे क्या आजाएगे आपके composite ठीक है तो total हमने कितना निकाला था तो total हमने कितना निकाला था लिखा नहीं किया अपर 12 493 यह होगे total और total में से prime, prime कितना है 10 प्लस 1 11 हम क्या कर देंगे इसमें से minus कर देंगे कितना हो जाएगा 2,8,4,12 12,482 आजाएगा 12,482 इसका right answer कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 12,800 12,800 12,882 एंडिंग विद 5 कि कम सकम एंड में 5 होना चाहिए अगर हम मानलो 5 का 2 से multiply करते तो इसमें एंड में जीर हो आजाएगा हर condition में मतला अगर 5 का हम even number से multiply करेंगे तो एंड में 0 आएगा पकर 5 का हम odd number से multiply करेंगे इससे multiply करेंगे 3 से तो end में कितना आएगा 5 तो हमको even number तो ले नहीं नहीं है तो ये स्वारी choice तो cancel हो जाएगी कौन सी वाली दो वाली choice तो क्या हो जाएगी सारी cancel हो जाएगी दो वाली चोईस क्या हो जाएगी अपकी cancel हो जाएगी तो ये तो हम लहीं नहीं सकते क्योंकि अगर दो से कोई भी value से multiply करेंगे तो end में क्या आएगा जीरू हो जाएगा अब choice कौन सी बची है अपके बास 3 वाली और कौन सी बची 5 वाली 5 वाली बची है 5 पर 2 की पाउर्थी 5 वाली चोईस ले लिए जब कर लेते उसको हाँ इसमें कोई foundation नहीं है इसको पूरा ले सकते इसको पूरा ले सकते हैं देख लेते भाई ये कितना हो जाएगा 25, 35, 31 31, into ये कितना हो जाएगा 9, 3, 12, और एक 13, ठीक है कर लिजए इसको multiply कितना हैगा multiply करने पर अच्छा 31, 31 तो नहीं आना चाहिए देखो नहीं से ending with 5 ending with 5 पी पीज़ोष क्या है 5 पे 0 की पावर, 5 पे 1 की पावर, 5 पे 2 की पावर ठीक है अब ये वाले choice हम नहीं ले सकते हैं अगर 5 हमने एक भी बार नहीं लिए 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 पावर नहीं लिए चाहिए 5 पे 0 की बार इंटू 3 कर दिया तो कितना आएगा यहां तो 1 हो जाएगा यह तो कितना हो जाएगा 3 आजाएगा यह वाली choice हम नहीं ले सकते हैं कम से कम आपको 5 एक बार लेना ही पड़ेगा 5 एक बार लेना ही पड़ेगा into 3, कितना हो जाएगा, 390, तो इसका जो right answer होगा, वो कितना हो जाएगा, ending with 5 वाज़े टोटल, तो हमा factor कितना हो जाएगा, 390 हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 390, ठीक है, तो सारी चीज़े देहान से समझेना है, और कोई चीज़ पर आप डाउट को डाउट होगा, मैंने explain दो गए दिया, rewind करकिया, देख लेना अच्छे से, ठीक है, perfect score क्या होता है, कि हम square देखते है, क्या देखते है, इसमें square, ठीक, क्या देखते है, square देखते है, उसकी power को और 2, perfect square value, 3 पे 0 की power, प्लस 3 पे 2 की power, ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं, 5 वाला देख लेते हैं, 5 पे 0 की power, 5 पे 2 की power, perfect score, 5 पे 0 की power, प्लस 5 पे 2 की power, कर लो multiply, 12 और 8, 24 और एक, पच्छस, इंटू, 9 और एक, 10, इंटू, पच्छस, और एक, सब देख, ठीक है, अब करना है, इसका multiply, जल्ली से बता दो, इसका multiply क्या होगा, गलत तो नहीं कर दिया है, मैंने, 12, और 4 है न, अरे यार, 12 और ये 4, 20 और 21, 21 हो जाएगा, ठीक है, 21 हो गया, करना multiply, तो 21 का multiply कर देंगे, ये 6 में, कितना हो जाएगा, 6, पर जाल जाएगा, और लास में लगा देंगे, जीरो, उसका जो राइट अंसर को कितना होगा, पर्फेट इसकार वाला sum of factor, पूर, फाइफ, फाइफ, फॉर, सिक्स, जीरो हो जाएगा, पर्फेट क्यूब, पर्फेट क्यूब में क्या होगा, पर्फेट क्यूब में चॉइस क्या होगा, दो पे जीरो की पार, प्लस, दो पे तीन की पार, इसके बाद तो कोई क्यूब है, नहीं है, इसमें इसमें चॉइस क्या है इसमें तो कोई नहीं है तो कितना हो जाएगा टो perfect cube वाले कितने हो जाएंगे 9 हो जाएंगे कितने हो जाएंगे 9 तो आई होप सभी को सारी चीज़े समझ में आगे होगी वीडियो को रिवाइंड करके सारी चीज़े देख लेना हमने सारा डिसकस कर लिया total sum of factor कैसे निकालना है even factor sum even even factor का sum फिर odd factor का sum उसके बाद multiply with multiple of 6 वाले factor का sum ending with 0 मतलब 10 वाला prying factor हो गया composite factor हो गया ending with 5 हो गया perfect square हो गया perfect cube हो गया सारी चीज़े हमने इच्छे से discuss कर ली है ठीक है तो I hope सभी को सारी चीज़े समझ में आ गही होगी ठीक है आधी मेरा explanation देखिए जिससे कि आपको ज्यादा से ज्यादा फायदा हो सके तो आप लोगे ने question solve कर लिया होगा अब हम question को discuss कर लिते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है question को read करना है question में पूच कर रहा है वो देखना है उसके बाद ही आपको आगे question solve कर होना है ठीक है क्या बोल रहा है x is a factor of 360 x is divisible by 46 the sum of all possible value of x and y find the least number which gives perfect cube ठीक तो 360 के ऐसे factor देखना है जो x से divisible है और जो 4 और 6 का multiple हो 4 और 6 का multiple यानि 4 और 6 का multiple कौन सा होगा तो बहुगा उसका LCM और अगर LCM की बात करेंगे 4 और 6 का LCM कितना होगा 12 होगा बड़ी वैलो लिया 12 छे लिया 6 से 6 का multiple चेक कर लिया ठीक है 12 होगया ओके अगे अब इसका 12 का क्या होगा 12 का factorize कर लेते हैं चारतिया 12 तो चारतिया 12 मतलब 2 पे 2 की पावर एंटू 3 पे कितना होगा एक की पावर होगी 3 पे कितना की पावर होगी एक की ठीक है अब 360 के हम देख लें दें 360 का 360 का क्या होता है 360 का 360 का total factor तो 9 इंटू 4 इंटू 5 इंटू 2 तो यह जाएगा 2 पे 3 की पावर 3 पे 2 की पावर और 5 पे 1 की पावर यह होगा 360 के factor ओके अब बोला है कि 4 और 6 का multiple होना चाहिए तो कम से कम 2 2 तो होना चाहिए और 2 से कम में चले गई और 3 कम से कम एक बार होना चाहिए तो कितने चॉइस बचिए हमार पास यह से स्टार्ट हो जाएगी तू पे 2 की पावर होना चाहिए कम से कम और maximum कितना हो जाएगा 2 पे 3 की पावर नेक्स डाला देख लेते हैं कम से कम 3 तो एक होना ही चाहिए 3 पे 1 की पावर प्लस 3 पे कितने की पावर हो जाएगी तो 3 पे 2 की पावर हो जाएगी उसके आज 5 पे कोई बानेशन नहीं है 5 पे 0 की पावर प्लस 5 पे एक पावर ठीक हां अब देख लिएख लेटे में समब्सक्तर कर लेते हैं आट और चार और तो चार हो जाएगा बारह ठीक है नौ और तीन नौ और तीन भी कितना हो जाएगा बारह एंटू यह कितना हो जाएगा पांच और एक छे छे हो गया वन वर्टी पूर इंटू सिक्स तो तो चार हो गया तो चार हो गया तो चार हो गया यह हो गया यह हो गया इसका सम्मर फेक्टर ठीक है यह किसके बराबर हो जाएगा यह हो जाएगा आपका य के बराबर हो गया है इसके बराबर हो गया है इसके बराबर हो गया है यह ना सम्मर फेक्टर करने पर जो आएगा वो क्या हो गई वाई के बराबर हो गई हमें कोशन में बताया है ठीक अब इसको फेक्टराइज कर लेगता है तो इसको फेक्टराइज करेंगे तो आठ और दस से नौ से कड़ जाएगा वैल्यू काट लिटे नौ से नौ से काड़ दिया नौने क्यासी हो गया और कितना बच्छे का पांस तीज से नौ से और कड़ जाएगा तो तीन और अलग कर पत्रिस में से इंटू तो इसको फेक्टराइज इदर लिख रहा हूं में तो टू पे बत्तिस यहन हो जाएगा तू पर फाइब के पार इंटू पर थी की पार ठेक है तो बूल क्या है देखो विच ग्यूस पर्फेक्ट क्यूब मैं मल्टिप्लाइज विट वाय तो वाय में किस वैलू से मल्ट बशेक्ट क्यूब बन जाएगा अब इसको बैक्टराइज कर दिया देखो यह गटर्फेक्टوج मैं किस को रहने के लिए कंदे दो चाहिएत वह विच्छे और दोग्र की कमीन तो क्या कंदेंगे एक और दूसे मल्टिप्लाइग कर देंगे तो यह अबन जाएगा आपका क्या बन जाएगा पर्फेक्ट क्यूब बन जाएगा तो आई होप सभी को यह कुशन समझ में आया होगा है ना अच्छे से वह सारी चीज़े क्लियर हो गई होगी ठीक है इसका स्क्रिंशॉट ले लिजे लिसे फिर हम चलेंगे आगे अगले कोशन पर ले लिजे भाई स्क्रिंशॉट इसका अब चलते हैं हम आके next question पे वीडियो जब upload होता ना तो जैसे अब class end होती तो आपको जरूर जरूर बताना है कि आपको classes कैसे लग रही है समझ में आ रहा नहीं आ रहा है ना यह बहुत जरूरी होता है इससे teacher को motivation मलता है और वो नईनी चीज़े लेके आने की कोशिश करता है तो आपको video end होने के बाद ना comment box में बिल्कुल comment करना है कि आपको classes कैसे लग रही समझ में आ रहा नहीं आ रहा है सारी चीज़े ठीक है लेवल में कोई कमी नहीं करेंगे बिल्कुल basic से advanced level जितने भी कोशन बन सकते सारी चीज़े हम अच्छे से आराम से discuss करेंगे ठीक है अगले question का आते हैं अगला question क्या बोल रहा है आपसे उसको video को pause करके आपने question to solve कर ही लिया होगा चले मैं explain कर देता हूँ x is a factor of 360 x is divisible by यह तो हो गया था question तो हो गया है next question what is the sum of full all the factors 1080 which are multiple of 3 and end with 5 है ना तो जो लोग अभी इसको pause करके विड़ा करना है ना पहला है ना उसके बाद मेरा explanation देखना है what is the sum of all factors 1080 which are multiple of 3 and end with 5 तो multiple 3 का होना शाहिए कम सकम और end किसे होना चाहिए 5 से होना चाहिए तो इसको divide कर लेते हैं 9 से कर लो divide 10 हो जाएगा तो 9 से करेंगे 1 times आएगा और कितना हो जाएगा 2 times 9 हो गया और कितना हो गया 5 into 2 हो गया ठीक है यह उतना होता है 4 into 3 इसको भी हटा दो चार हो चुका और पांस पर कितने के बार हो यह एक की बार हो गया तो इसकी प्राइम फेटराइशन होगा यह किसकी 1080 की अब बोल क्या रहा है किसी भी वेल्लू सब इवन नंबर का मल्टिप्लाइ करें इवन नंबर क्या होता है 2 तो कितना बन जाएगा 10 10 मतलब कितना जाएगा जीरो और जीरो आएगा end में आएगा क्या जीरो तो हमें तो जीरो चाहिए नहीं हमें क्या चाहिए हमें चाहिए 5 पाइब चाहिए तो हमें किस से multiply करना पड़ेगा और नमबर से multiply करना पड़ेगा ठीक है और नमबर से multiply करना पड़ेगा ठीक है अब देख लेते हैं क्या करन है इसको तो और नंबर से मल्टिप्लाइ अगर करना है इसको तो देख लो द्यान से ठीक है और नंबर से मल्टिप्लाइ करना है क्या करना है तो दो तो हम लई नहीं सकते इसमें दो हम एक भी नहीं ले सकते और कम से कम तीन का मल्टिपल होना चीज़ तो तीन पर इसकी choice क्या होगे, 3 पर 0 की power, 3 पर 1 की power, 3 पर जो तो है, मगर 3 पर 0 की power हम ये लई नहीं सकते, अगर 3 पर 0 की power हमने लिया, तो वो 3 का multiple तो होगा है, क्योंकि हमने 3 को लिया है, तो ये वाली choice होगी cancel, तो आपको क्या करना है, कहां से start करोगे आप, 3 पर 1 की power, प्लस 3 पर 2 की power, प्लस 3 पर 3 की power, ठीक है, ब्रैकेट में 5 बला देख लो, 5 बला क्या हो दाएगा, 5 पर, 5 पर 0 की power, और 5 पर 1 की power, ये वाली choice इसमें भी नहीं ले सकते हैं, क्योंकि अगर 5 पर 0 की power लिया हमने, तो 5 का multiple तो बचे गई नहीं, और क्या बोला, या तो 3 का multiple होना चाहिए, और end में 5 होना चाहिए, तो कम से कम 1 5 तो होना ही चाहिए, तो ये choice भी हो गई है, cancel, तो हमें कम से कम 5 को एक बार लेना ही पड़ेगा, ये हो जाएगा 27 और 9, 36 और 3, 49, ठीक ए, कितना हो जाएगा 39, कितना हो जाएगा 39, इंटू, ये कितना हो जाएगा 5, कर लो भी multiply, 39 इंटू 5, तो इसको multiply करने पर कितना जाएगा 195, कितना जाएगा 195, तो हमारो जो right answer हो जाएगा वो जाएगा option number B, क्या हो जाएगा option number B इसका right answer हो जाएगा चले I hope सभी को question 7 में आ गया होगा multiple 3 का बोला था तो कमसकम 1 3 तो ले नहीं है ending with 5 बोला था तो कमसकम 1 5 तो ले नहीं है दूसरी बात 5 में हम even number का multiply नहीं करेंगे क्योंकि उससे वो क्या हो जाएगा तो उससे वो value क्या हो जाएगी अगर even number से multiply करेंगे तो last में क्या जाएगा 0 आ जाएगा जो कि हमें नहीं चाहिए चले भई आगे देखते हैं आगे क्या करना है ठीक है screenshot ले लिया चले next question आ गया है वीडियो को pause कीजिए question को solve कीजिए उसके बाद ही मेरा explanation देखिए जल्दे से कीजिए इस concept चले तो इसको देख लेते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है सारी चीज़े क्या बोरा सबसे बिले question समझना है कि question आपसे क्या पूछ रहा है there are 50 boxes 50 percent कितने box है 50 box है और 50 percent है one person keeps one marble in every box तो एक box है box one फिर second box होगया box two फिर third box होगया box three fourth box होगया box four ऐसी चलते जाएगा तो last में क्या होगा 49 box और कितना होगा 50 box तो ध्यान से समझना है question को तो अच्छा question है यह 50 box है एक से लेगे और person भी 50 first person है वह क्या करेगा एक box में कितने marble रखेगा तो एक box में first person हर ایک box में एक-एक marble रखेगा तो वह कितने marble रखेगा तो 50 सब्सक्रीन एक-एक box में एक-एक marble रख रहा है ठीक है फिर क्या होलता है तरड वाले में रखेगा उसले तेसरे में रखेगा फिर नुवे में रखेगा ऐसा रखते जा रहा है ठीक है और कितने रखते लुख्ष सब्सक्राइब लास्त वाले ने अगर आप कोशन स्यमज गये होंगे तो सकन का अंसर आ गया होगा है अगर आप नहीं समझेंगे तो इस question का आपका अंसर नहीं आएगा, बिल्कुल conceptual question है, देखना है मैं ध्यान से, ठीक है, तो एक बार मैं फिर से अपने language में explain कर देदा, जो first person है, वो एक marble रखेगा हर एक box में, 50 तक, second person हर दूसरे box में 2 marble रखेगा, third person क्या करेगा, तो हर तीस इसरे box में, तीसरा हो गया, छटवा हो गया, 6 हो गया, 9 हो गया, 12 हो गया, इस box में 3-3 marble रखेगा, फिर ऐसा process चलता जाएगा, और 50th person जो है, सिर्फ 50th box में 50 marble रखेगा, तो पुछरा, ऐसी condition में, आपके, 50 box में कितने marble आएंगे, तो देखो ध्यान से, 50 box में marble कौन कौन से जाएंगे, जो 50 का multiple होगा, अब देखो, तीसरा person जो है, 3-3 marble रख रहा है, क्या वो 50 वाले में रखेगा, क्या नहीं रखेगा, क्यों कि ये 3 से divide होता ही नहीं है, 3 के multiple में 50 आता ही नहीं है, 48 आता है, उसके बाद 51 आता है, तो ये तो रखेगा ही नहीं, तो कौन-कौन 50 व क्या 2 के multiple में आएगा, इतने वाल बार रखेगा, 2, 3 के multiple में नहीं आएगा, 4 के multiple में जो भी इसका charge है, 4 से divide होता है, इसके पहले factorize कर लेते हैं, ये हो जाएगा, इसके factor कितने होंगे, 1, 2, 4 से भी divide नहीं होगा, 5 से divide होगा, 5, 5, 10 से divide होगा, 10, उसके बाद 10 के बाद क्या वही लोग 50 वाले box में marble रख सकते हैं, या फिर जो value 50 को divide कर सकती है, वही लोग 50 वाले box में marble रख सकते हैं, तो पहले वाला तो एक marble रखेगा, दूसरे वाला 2 रखेगा, 5 वाला 5 रखेगा, 10 वाला 10 रखेगा, और 25 वाला 25 और 50 वाला 50, सब को add कर लो, यह जाएगा 75, 85, 90 और यह कितना हो जाएगा टू और प्लस वन टोटल तो टोटल कितने बॉक्स रखेंगे कितने मार्बल रखेगा तो 93 मार्बल रखेगा ठेक है इसका राइटन्सर क्या हो जाएगा इसका राइटन्सर हो जाएगा 93 इतना हो जाएगा 93 जली से इसका स्क्रिंशॉट ले लिए पिर आगे चलेंगे हम अगले कुश्चन में चलेंगे हम आगे नेक्स कोश्चन पर तो ये कोश्चन आ गया है वीडियो को पॉस कीजिए कोश्चन को कुछ सौल कीजिए उसके बाद ही मेरा एक्स्प्लेनेशन देखिए तो आपने कोश्चन कर लिए होगा वाट इस दप्रोड़क्ट अफ ऑल फैक्टर ऑफ 576 के रुड़क्स का क्या बोल रहा है वो तो प्रोड़क्ट ऑफ अल्फ अल्फ अगर बोल रहा है ठीक है गोड़न क्या होता है जैसे देख दियां से तो जैसे हमने कोई नंबर लिया जैसे हमने लिया एक नंबर जैसे मान लो थर्टी लिया उसके कितने कितने फैक्टर या इसको कितने तरीके से लिखा जा सकता है इसमें दो वैलू का मल्टिप्लाइब हो कैसे आ सकता हुए 1 इंटू कैसे जाएगा 30 ठीक है फिर सेकंड क्या होगा 2 इंटू 15 ठीक है 3rd क्या हो जाएगा तो 4 हो जाएगा आपका 5 इंटू 6 पर तिछ सिक्सिंटू 5 हो गया हुए फिर क्या हो जाएगा ध्या थिश्वाद से चीजे समझना अच्छे से यह हो गया इसका प्रोडक्त की 30 को हम सीपिर तीस के जो गुडंखने स्कार्यक्टर जो multiple है, कितने factors में हम इसको लिख सकते हैं 32 को देखा हमने total कितने हो गए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 हो गए है, बट ये 8 हो गए है, बट इसमें से देखो 4 तक तो ठीक ता, 4 के बाद क्या हो रिपीट हो गया है 4 के बाद क्या हो गया है, सारा इसके factor होंगे, जो भी क्या होंगे, इसके factor होंगे factor का क्या लेना, आपको half लेना है, जैसे यहां पर total कितने में बनेते, 8, 8 का क्या किया है, इसमें half लिया है क्या लिए इसका half, ठीक है, वही, कितने value से 30 बनेगा, जैसे हो गया, 1, 2, 3, 5 ठीक है, उसके बाद क्या हो गया, 6 पर कितना हो जाएगा, 10, कितना है, 15, उसके बाद कितना है, 30, ठीक है, यह कितने factor है, इसके factor है, इसको मैं रेस करोंगे, तो 30 बनाना है, क्या बनाना है, आपको 2 value का multiply करके 30, 30 इसमें में आधे अधे तो इसमें पेर में आधे अधे कितने बनेंगे आधे जितने अदे इसके 8 8 का half लेंगे तो 4, 4 half लेंगे, 4, 4 से क्या बनेगा 30 बनेगा, कितना बनेगा 30 multiple ठीक है तो इसको short में कैसे करना है तो product of factor बोले जाएगा क्या बोलेगा, product of factor तो इसका product of factor तो इसका product of factor क्या होगा, भई 30 कितनी बार मनना चार बार क्योंकि 8 वो है आपके factor 8 वो है ठीक है 8 product of factor कितने बनेगे इसके 4 बनेगे, कितने बनेगे, 4 है ना 4 बार हम 30 बना पा रहा है 30 इंटी 1 15 इंटी 2 3 इंटी 10 और 5 इंटी 6 तो कितने pair बन रहा है, 4 बन रहा है, कितने बन रहा है इसका मतलब ये है ठीक है तो आपको धियान रखना है जब भी ऐसा करना होगा रटा को करना है आपको लेना है नंबर नंबर क्या होगा इसका हम निकाल रहे है changed फिर नंबर आफफ एकटर जितने भी टोटन नंबर आफटर होंगे वो और उसको किसे रिवाइट करना है टू से टोटल नमबर फैक्टर कितने थे आठ नमबर ले लिया टोटल नमबर फैक्टर कितने थे आठ दो से रिवाइट कर दिया तो प्रोड़क्ट फैक्टर कितने हो जाएगे 3 पे 30 फिर कितने के पावर हो जाएगी 4 की पावर हो जाएगी कितनी हो जाएगी 4 की पावजाएगी ठेक है एक और एक्सामपल लेकि बता दिकता हूं जैसे हम प्रसरे के टॉटल अमबर फक्टर क्तने ножंगे यह 1 से 2 के से solve होगा तो क्या करेंगे 2 को ले जा लेंगे अंदर 2 को ले गए अंदर 16 पर कितने की power हो गई है 1 by 2 की power और bracket की power कितना हो गया 5 यह कितना हो जाएगा 4 का square और बाहर कितना हो जाएगा 5 की power 4 तो 5 की power ठेक है तो आगे समझ में सभी को की product of factor कैसे निकालना है number लेना है यह लिखा है number और number of factor upon क्या करेंगे 2 से आपको divide करना है ठीक है चलते आगे वैसे आपको इस question का भी निकालना है 576 तो आपको लेना है number total number of factor upon 2 ठीक है number कितना है number है 576 ठीक है अब इसके total number of factor हम देख लेते है total number of factor कैसे होंगे total of number factor यह क्या होता है 24 का multiple होता है 24 into 24 इसमें कहोता है 8 into 3 और 8 into 3 ठीक है इसमें 2 3 होगा इसमें 2 3 तो 2 पर कितने पार होगा यह 6 की 3 और 3 3 पर 2 की पार ठीक है total number of factor क्या पार में हम plus 1 कर देते है 6 plus 1 कितना हो जाएगा 7 into 2 की पार है 2 plus 1 कितना हो गया 3 तो total number of factor कितने हो गया 21 कितने हो गया 21 यह हम नें बताया था last class में से 21 की पार total number of factor कितने हो गया 21 और इसको किस से रिवाइट करेंगे 2 से ठीक है इस 2 को ले जाएंगे अंदर तो यह कितना हो जाएगा जो जाएगा 576 पर कितने की 1 by 2 की पावर और इस पर कितने की पावर हो जाएगे 21 क्यों की यह कितना हो जाएगा 24 dw21 की पावर कितना हो जाएगा 21 की पाओर इसका तो राइट अंसर होगा वह कितना हो जाएगा option number A इसका right answer होगा क्यों जाएगा भाई option number A इसका right answer होगा ठीक है clear है option number A क्या होगा इसका right answer होगा ठीक clear तो I hope सभी को concept समझ में आगया होगा मैंने एक बार discuss भी कर लेना है और मैंने बताया था कि आपको सारी previous classes देखकर इस classes को देखना है अगर जिसने सारी previous classes देखी नहीं है तो उसको थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है आराकि मैंने इस तरह के explain किया है कि आपको सारी चीज़ समझ मे आजाए बट जो number of factor निकालने का तरीका होता है हमने last class में अच्छे से उसको detail में discuss किया है उसमें आप देख सकते हैं ठीक चले आगे चलते हैं चले वीडियो को pause किजिए question को solve किजिए उसके बाद ही मेरा explanation देखिए अब तक आपने question solve कर लिया होगा चले इस question को हम देख लेते हैं इस the product of factor which are at position at 19th and 35th from the starting result in the number of and itself क्या बोल रहा है यह जो product है factor का है ना एक the product of factor यह first हो गया ठीक है फिर यह second हो गया फिर यह third हो गया ठीक है इसे जा है बीच में और 19th और फिर इधर किटना जाएगा में है यहां नीचे लिख लेते हैं आ Qoast हो गया किया होगो सॉफ्य हो गया कियोत्रक्स परबश्चारा सभिडसार बीच होगया किया धैक्या हो गया यहあのrain Tso इतना कि इतना एटान इतना आपको बताना कि इसमें ट्रूटल एट्र कितने है यह हो जाएगा किटना फेक्टर लास्ट यह जाएगा लास्ट यह बोला है कि यहां से यह हैं यही सिदर से टेफंट से हैं समय को से और किसर चुछे टोटल कितने को नहीं हहां इतना पता है कि यह से सट ऊच्ट हुआ है यहां से फीके ना है alk filmmakers फो पर खाल और हो जाएगा तो इनके बराबर है 35 हो जाएगा 35 हो जाएगा तो क्या करेंगे हम इसको यहां से पूजिशन निकालो और यहां से पूजिशन करते क्या करते हैं left से position प्लस उर्द से हैं लाई से पोजिशन जो है यहां आप्य यहां की जो पूजिशन में 90 कितनी है starline से कितनी है 19 और करेंगे में ऑन अगर हमें टोटल नंवर्ट ंच ब्लास तक निकालना है क्लिए म arguments इसकतना होका है इंण मुल्टिपल ऑप्केटर 53 अब हुछ में टुटर इसके इन शॉट लिजिए इसका चले आज की ग्लास यहीं तक तो आपका जो स्सीप्रीट 23 और 24 के लिए जो 150 से 150 आपका कंप्रेट कोर्स जो लांच किया गया है जिसमें अरिथमेटिक कराई जाएगी आपको ठीक है और उसके साथ में आपको वीजनिंग करवाई जाएगी कंप्यूटर करवा जाएगा डाटा इंटर्प्रेशन करवा जाएगा और इंटरफेर्स ठीक है सारी चीज़े करवाई जाएगी तो कोर्स कितने का हो रहा है क्या डिवरेशन है जो भी आपके डाउट है आप इस नंबर पर वाटसप और कॉल करके आप इंफॉर्मेशन ले स आपको ग्लास कैसे लगी है यह आपको कमेंड बाक्स में जरूर बताना है समवा फेक्टर हमने डिसकुस किया है और इस पर बेस कोशन आपको कुछ से भी कुछ डिसकुस करने है ठीक है तो चलिए थैंक्यू सो मुच गाइस थैंक्यू वेरी मच